नमस्कार, आप देख रहे हैं आज की खास बात अपने दोस्त वीर सिंह के साथ। दोस्तों, आज हम कामठी मौदा विधानसभा का एक छोटा सा आकलन आप तक लेकर आए हैं कि आप के क्षेत्र से कौन-कौन से विधानसभा के उम्मीदवार हो सकते हैं, क्योंकि आपको अभी से सोचना होगा कि आपके उम्मीदवार कौन हो सकते हैं, उनके बारे में जानकारी होना भी बेहद ज़रूरी है। और इसलिए एक छोटा सा आकलन हम आप तक लेकर आए हैं कि इस पार्टी से कौन-कौन से उम्मीदवार हो सकते हैं। बात करेंगे बीजेपी से। बीजेपी का नाम सुनते ही इस क्षेत्र में सबसे पहले चंद्रशेखर बावनकुले का नाम सबके दिलो दिमाग में आता है। लेकिन आपको बता दूं कि चंद्रशेखर बावनकुले तीन बार इस विधानसभा का नेतृत्व कर चुके हैं, कैबिनेट मंत्री रह चुके हैं। चौथी बार इन्हें विधानसभा ना भेजकर, यानी कि विधानसभा की टिकट काटकर इन्हें विधान परिषद भेज दिया गया। महाराष्ट्र प्रदेश के भाजपा के अध्यक्ष है महाराष्ट्र प्रदेश के। लेकिन सबके मन में एक ही सवाल आता है कि क्या 2024 में चंद्रशेखर बावनकुले को विधानसभा की टिकट मिलेगी या नहीं मिलेगी। इससे पहले भंडारा साकोली विधानसभा में विधानसभा के जो उम्मीदवार थे वो तत्कालीन विधान परिषद सदस्य थे। अगर उस तर्ज पे देखा जाए तो बावनकुले भी इस बार सदस्य हो सकते हैं, यानी कि उम्मीदवारी मिल सकती है इन्हें। आ, लेकिन आगे का फैसला तो पार्टी प्रमुख ही करती है। लेकिन एक बात ये, ये भी है कि 2019 में जब बावनकुले की टिकट कटी थी तो विधानसभा के कई सीटों पे इसका भारी असर देखने को मिला था। उसके बाद टेकचंद सावरकर का नाम सामने आता है। टेकचंद सावरकर कई सालों से बीजेपी के पदाधिकारी रहे। इनकी पत्नी निशा सावरकर जिला परिषद अध्यक्ष रह चुकी है। बावनकुले की जब टिकट कटी थी तो टेकचंद सावरकर को ही उम्मीदवारी दी गई थी। फिलहाल यहाँ से विधायक हैं, लेकिन इनके बारे में बताया जाता है टू बी वेरी फ्रैंक कि जो छाप बावनकुले ने, चंद्रशेखर बावनकुले ने जो जनता के दिलों में छोड़ा था, उस तरीके के छाप को बनाने में कहीं ना कहीं टेकचंद सावर सावरकर असमर्थ दिखाई देते हैं। खैर, इनके अलावा अनिल निधान और अजय बोडारे भी उम्मीदवारी की मांग कर सकते हैं। सबसे पहले अगर हम बात करें ठाकरे गढ़ की, तो ठाकरे गढ़ से राधे श्याम हटवार, जो कि पुराने शिवसैनिक है, बाला साहब ठाकरे के समय से शिवसेना में काम कर रहे हैं और फिलहाल अपने पार्टी में जिला संगठक का कमान संभाल रहे हैं। इनके अलावा देवेंद्र गोडबोले का नाम भी चर्चे में है। देवेंद्र गोडबोले पंचायत समिति मौदा के सभापति रह चुके हैं, जिला परिषद सदस्य रह चुके हैं। इनका जनसंपर्क काफ़ी अच्छा बताया जाता है अपने क्षेत्र में और फिलहाल पार्टी के जिला प्रमुख जैसे महत्वपूर्ण कमान को संभाल रहे हैं। वहीं दूसरी ओर हम अगर शिंदे गढ़ की बात करें तो शिंदे गढ़ से दोस्तों अभी तक कोई ऐसा चेहरा खुलकर सामने नहीं आया है, क्योंकि पार्टी का विभाजन अभी-अभी एक वर्ष पहले ही हुआ है और इस वजह से हो सकता है कि कोई चेहरा खुलकर सामने अभी तक तो हमें नज़र नहीं आया विधानसभा के लायक में। लेकिन जैसे ही अगर कोई चेहरा हमारे नज़र में आता है, हम तक इसकी जानकारी आती है, तो हम अगले आकलन में आप तक उनका नाम भी लेकर आएंगे। दोस्तों, वहीं हम अगर कांग्रेस की बात करें तो कांग्रेस से प्रसन्ना उर्फ राजा तिड़के का नाम भी सामने है। कई सालों से कांग्रेस के पदाधिकारी रह चुके हैं। नाना पटोले के करीबियों में से एक नाम राजा तिड़के का आता है। इनके पिता बाबूराव तिड़के भी कांग्रेस के नेता रह चुके हैं। वहीं दूसरी ओर सुरेश भोयर का नाम, सुरेश भोयर जिला परिषद अध्यक्ष रह चुके हैं। 2019 में टेकचंद सावरकर से इन्हें vidhansabha में हार का सामना करना पड़ा था। फिलहाल अपने पार्टी यानी कि कांग्रेस में महाराष्ट्र के महासचिव पद पे काम कर रहे हैं। इनके अलावा तापेश्वर वैद्य, तापेश्वर वैद्य जेडपी सदस्य व सभापति हैं। तापेश्वर वैद्य जब शिवसेना में थे तब जिला परिषद के उपाध्यक्ष रह चुके हैं। 2014 में vidhansabha लड़ चुके हैं। 2019 में उन्होंने कांग्रेस में प्रवेश किया और प्रवेश कर उन्होंने वे जेडपी सदस्य बने और सभापति के रूप में काम भी कर रहे हैं। इनका ग्राउंड लेवल की पकड़ अच्छी बताई जाती है। वहीं दूसरी ओर नाना कंभाले जो कि kamptee तालुका कांग्रेस कमेटी के अध्यक्ष हैं और जिला परिषद सदस्य भी हैं, ये भी टिकट की मांग कर सकते हैं। दोस्तों, एक छोटा सा आकलन हमने आप तक लेकर आया है कि आपके क्षेत्र से कौन से उम्मीदवार हो सकते हैं और किस उम्मीदवार को आप पसंद करते हैं और उनके बारे में जानकारी होना भी ज़रूरी होता है। खैर, ऐसे ही आकलन हम आप तक लेकर आते रहें, हमारे साथ आप बने रहें, देखते रहें आज की खास बात अपने दोस्त वीर सिंह के साथ, सिर्फ INBCN NEWS पे। जय हिंद।